हेलो दोस्तों, welcome to FUNDAMENTALTRADER। आज के इस वीडियो में हम समझेंगे कि किस तरीके से आपको MUTUAL FUND में इन्वेस्ट करना चाहिए और क्या फैक्टर्स को कंसीडर करना चाहिए जब MUTUAL FUND में आप इन्वेस्ट करते हैं तो। और अगर आपको MUTUAL FUND के बारे में कुछ भी नहीं पता तो ये वीडियो देखने के बाद एटलीस्ट आपको अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी कि MUTUAL FUND किस तरीके से काम करता है और आपको क्या फैक्टर्स देखने चाहिए MUTUAL FUND में इन्वेस्ट करने से पहले। तो चलिए देखते हैं वीडियो को। तो MUTUAL FUND क्या है, इस चीज़ को समझते हैं। इस चीज़ को समझने के लिए मान लीजिए ये एक बॉक्स है, ठीक है। इस बॉक्स में हम, आप और कई लोग सब पैसे डालते हैं, ठीक है। कोई SIP करता है, कोई लमसम अमाउंट डालता है, किसी भी तरीके से इस बॉक्स में अगर पैसे आता है तो इस बॉक्स को जो मैनेज करता है उसे हम बोलते हैं फंड मैनेजर, ठीक है। फंड मैनेजर क्या करता है, ये जितने भी बॉक्स में जितने भी लोग पैसे डाल रहे हैं उनके पैसों को वो इन्वेस्ट करता है। कहाँ पे इन्वेस्ट करेगा, तो वो हो सकता है स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करे, ठीक है, स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर सकता है, या फिर गवर्नमेंट की जो बॉन्ड्स होती हैं, ठीक है, बॉन्ड्स में इन्वेस्ट कर सकता है। वो कहीं पे भी पैसा को इन्वेस्ट करेगा, उसका काम ये है इसको रिटर्न बनाना। तो ये इन जगह से स्टॉक्स और बॉन्ड्स हर जगह से कहीं से भी इन्वेस्ट करके रिटर्न बनाता है और हम लोगों को रिटर्न्स देता है। तो MUTUAL FUND कुछ इस तरीके से ही काम करता है। यहाँ पे एक फंड मैनेजर होता है जो कि आपको आपके पैसे को इन्वेस्ट करता है और फिर रिटर्न बना के देता है। बस यही है MUTUAL FUND, ठीक है। हमारे इंडिया में कितने तरह के म्यूचुअल फंड्स हैं, हम इन्हें कैटेगराइज करते हैं growth fund, balanced fund, income fund और सेक्टर फंड, ठीक है। ये चार कैटेगरीज में हमने इसे डिवाइड किया। समझते हैं एक एक को कि GROWTH FUND क्या होता है। देखिए, GROWTH FUND की अगर हम बात करें तो GROWTH FUND यह एक ऐसा फंड, मतलब कह लीजिए ये एक ऐसा पोर्टफोलियो है, मतलब जैसे अभी आपको मैंने बॉक्स बताया था ना, इस बॉक्स में सारे पैसे आ रहे हैं। तो GROWTH FUND में क्या है कि इसमें जो आप पैसे डाल रहे हैं ना, इस बॉक्स में जितने भी पैसे आ रहे हैं, ये पैसे को फंड मैनेजर जो है वो 90% जो इस बॉक्स का पैसा है इसे इक्विटी में इन्वेस्ट करेगा, ठीक है। स्टॉक मार्केट की जो इक्विटी होती है ना, जैसे कंपनी के स्टॉक्स हैं, उनमें इन्वेस्ट करता है। और 10% जो होता है, इस बॉक्स के जो 10% का पैसा होगा वो गवर्नमेंट की जो सिक्योरिटीज़ होती है ना, गवर्नमेंट के बॉन्ड्स, जो गवर्नमेंट्स आरबीआई जो बॉन्ड्स लाती है, गवर्नमेंट जो बॉन्ड्स लाती है, इनमें इन्वेस्ट करता है। ये ज़्यादा सिक्योर होता है। जो जो गवर्नमेंट के बॉन्ड्स होती है ना, ये ज़्यादा सिक्योर होती है। ये जो स्टॉक्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल होते हैं, ऊपर नीचे होते रहते हैं। तो GROWTH FUND जो है सबसे ज़्यादा रिस्की है। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया कि ये बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल होते हैं, बहुत जल्दी ऊपर जाते हैं, नीचे जाते हैं। कोई भी स्टॉक मार्केट की न्यूज आ गई या फिर कोई कंपनी की बैड न्यूज आ गई तो स्टॉक बहुत जल्दी से शार्प नीचे जाते हैं, आपका पोर्टफोलियो भी लॉस में जाता है। तो GROWTH FUND रिटर्न भी ज़्यादा देता है, क्योंकि जब स्टॉक ऊपर जाती है तो बहुत हाईली अच्छी रिटर्न बना के देती है शॉर्ट टर्म में।
और ये रिस्की भी सबसे ज़्यादा है। तो GROWTH FUND में रिटर्न ज़्यादा है और रिस्क बहुत ज़्यादा है। अगर हम बात करें बैलेंस्ड फंड की, ठीक है, बैलेंस्ड फंड की बात करें तो ये एक ऐसा फंड है, या फिर मान लीजिए ये एक ऐसा बॉक्स है, इस बॉक्स में जितने भी पैसे हैं इसका जो 50% होगा ना, 50% ये आपका इक्विटी यानी स्टॉक्स में होंगे, स्टॉक मार्केट की जो इक्विटी है वहाँ पे इन्वेस्ट होती है, और 50% जो होती है वो होती है आपके बॉन्ड्स में, ठीक है, गवर्नमेंट की जो बॉन्ड्स होती है ये सिक्योर होती है। तो जैसे GROWTH FUND में क्या था कि मोर देन 90%, 90% से ज़्यादा जो होती है वो इक्विटी में होती है, लेकिन यहाँ पे जो बैलेंस्ड फंड है यहाँ पे 50% और 60% इक्विटी में होती है, रेस्ट 30% और 40% बॉन्ड्स में होती है, इसलिए ये बैलेंस्ड है। ये GROWTH FUND से कम रिस्की है, इसमें भी बहुत ज़्यादा रिस्क है क्योंकि इक्विटी है ये वॉलेटाइल होती है, लेकिन GROWTH FUND में 90% है इसलिए ये ज़्यादा रिस्क है, और बैलेंस्ड जो है वो स्टेबल है थोड़ा GROWTH FUND से और ये कम रिस्की है, ठीक है। ये GROWTH FUND था, बैलेंस्ड फंड में ये डिफरेंस था। अगर हम इनकम फंड की बात करें, ये जो होती है इसके अंदर जो बॉक्स है, मान लीजिए अगर कोई इनकम फंड में पैसे डाल रहा है तो इसके अंदर जो भी पोर्टफोलियो बन रही है, इसके पोर्टफोलियो जो है वो 70 टू 80%, मान लीजिए 80% जो है वो गवर्नमेंट के बॉन्ड्स में ही जाती है। अब आप समझिए, जो बॉन्ड्स तो वॉलेटाइल होती नहीं है, जो बहुत ही ज़्यादा सिक्योर होती है, और जो ज़्यादा सिक्योर है समझ लीजिए इसका रिटर्न भी कम होता है। मतलब अगर मैं बताऊं इनकम फंड का जो रिटर्न होता है हार्डली ये 10% जाता है, हार्डली रेयरली 10 से 12% का रिटर्न देगा, वरना ये 7 टू 8% में ही सिमट जाता है, ठीक है, इनकम फंड। तो अगर आपको बेसिकली रिटर्न बनानी है, आपको MUTUAL FUND इसलिए लगाना है कि हाँ मेरा रिटर्न बन जाए पर ईयर 20%, 15% से ज़्यादा रिटर्न बन जाए, तो आप GROWTH FUND को सेलेक्ट करो या फिर बैलेंस्ड फंड को सेलेक्ट करो। जो रिस्क ले सकते हैं वो GROWTH FUND में जाएंगे, या फिर जो थोड़ा स्टेबल चाहते हैं, जो लंबे टाइम के लिए चाहते हैं कि 5 से 6 साल हम छोड़ सकते हैं, तो आप बैलेंस्ड फंड को सेलेक्ट कर सकते हो। अभी हम और भी डिटेल जानेंगे इसके बारे में। अब चलते हैं कि किस तरीके से हम क्या फैक्टर्स हो सकते हैं इसे MUTUAL FUND को सिलेक्ट करने के लिए। तो बेसिकली तीन फैक्टर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बीटा, EXPENSE RATIO और एग्जिट लोड। देखिए बीटा क्या होता है कि मान लीजिए आपका MUTUAL FUND है, आप सेलेक्ट करो, वहाँ पे लिखा होता है कि क्या बीटा है, 1% होती है, किसी का 0.5% भी होती है, 0.8% भी होती है, ठीक है। तो ये होता क्या है कि मान लीजिए अगर nifty जो है, nifty nifty मान लीजिए अगर 10% से ऊपर गई है, ठीक है, nifty 10% ऊपर गई है, और अगर और अगर आपका जो MUTUAL FUND का बीटा अगर 1% है तो nifty तो MUTUAL FUND के अंदर जो आपकी जो प्रॉफिट दिखेगी ना, जो आपका पोर्टफोलियो MUTUAL FUND का ग्रोथ होगा वो भी 10% से होगा। क्यों होगा 10% से?
क्योंकि MUTUAL FUND की जो बीटा है वो वन परसेंट है।
अगर 0.5% है आपका MUTUAL FUND का बीटा, तो अगर nifty 10% से ग्रोथ किया है ना, तो आपका MUTUAL FUND का जो पोर्टफोलियो होगा वो 5% से ग्रोथ करेगा, ठीक है। मतलब तो बीटा जो है वो एक रिस्क को बताता है, वॉलेटिलिटी को बताता है। अगर वन परसेंट से ज़्यादा होता, मान लो आपका बीटा जो है अगर वो टू परसेंट होता, ठीक है, तो nifty अगर टेन परसेंट से ग्रो कर रही है ना, तो आपका MUTUAL FUND का जो पोर्टफोलियो होता वो ट्वेंटी परसेंट से ग्रो करता। लेकिन आप सिर्फ प्रॉफिट को नहीं, लॉस को भी कंसीडर कीजिए। अगर nifty टेन परसेंट से गिर जाए, अगर बीटा वन परसेंट होगा तो आपका पोर्टफोलियो भी दस परसेंट से गिरेगा, ठीक है। अगर आपका बीटा ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट हुआ तो ये फाइव परसेंट से डाउन होगी, और अगर ये टू परसेंट बीटा हुआ तो ये ट्वेंटी परसेंट आपका पोर्टफोलियो माइनस में चला जाएगा। तो बीटा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे कंसीडर जरूर कीजिए। सेकंड की बात करते हैं, जो सेकंड है, ठीक है, EXPENSE RATIO की बात करते हैं, ठीक है, ये EXPENSE RATIO है। तो मैंने आपको बताया था अभी कि फंड मैनेजर जो होते हैं वो इस पोर्टफोलियो को मैनेज करते हैं, जो भी पैसे आ रहे हैं इसे मैनेज करते हैं। तो इसे मैनेज करने में जो भी तो कुछ ना कुछ पैसे लगते होंगे। ये फंड मैनेजर जो है ये भी तो अपना पैसा लेता होगा, साथ ही साथ इसके अंदर जो भी ये जो एडवर्टाइज करते हैं, इसके अंदर जो एम्प्लॉयज हैं, ये सब चीज़ का पैसा वो लेता है। तो ये EXPENSE RATIO वही है। मतलब MUTUAL FUND जो होते हैं, आप कहीं पे भी आप इन्वेस्ट करोगे तो आप जितना भी प्रॉफिट बनाओगे, मान लो आपने कहीं इन्वेस्ट किया, दो साल में आपका ट्वेंटी परसेंट बना है, तो इसका जो EXPENSE RATIO है, मान लीजिए MUTUAL FUND का EXPENSE RATIO अगर वन परसेंट का है तो आपको ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट नहीं मिलेगा, आपको नाइनटीन परसेंट ही मिलेगा। वो EXPENSE RATIO वन परसेंट जो है वो डिडक्ट कर लेंगे ये MUTUAL FUND, ठीक है। तो वो आपके नेट प्रॉफिट जो होती है ना, वहाँ से डिडक्ट कर लेते हैं ये आपके MUTUAL FUND वाले EXPENSE RATIO ये होता है। तो EXPENSE RATIO हमेशा देखिएगा वन परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये आपका नेट प्रॉफिट से माइनस होती है, डिडक्ट होती है। तो ये EXPENSE RATIO हो गई। थर्ड बात करते हैं, थर्ड जो है वो एग्जिट लोड है। एग्जिट लोड जो है वो एक पेनाल्टी है, ठीक है। पेनाल्टी इसलिए लगती है कि आप अगर MUTUAL FUND में इन्वेस्ट किए हो और आप पूरे टाइम तक नहीं रुके, मान लो आप दो साल के लिए इन्वेस्ट किए हो लेकिन आप पूरे साल के लिए नहीं रुके, आप वन मंथ में बोल रहे हो कि हमें हमारे पैसे वापस दे दो, तो ये पेनाल्टी काटेंगे। ये पेनाल्टी कुछ भी हो सकती है, वन परसेंट भी होती है, दो परसेंट भी होती है। तो ये पेनाल्टी एग्जिट लोड देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। अगर वन परसेंट से ज़्यादा का एग्जिट लोड है तो आप मान लो कुछ भी पैसे लगा रहे हो, आपका कैपिटल का वन परसेंट ये लोग exit load as a penalty मार लेंगे। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है ये फैक्टर्स को देखने के लिए। चलिए हम इसे कंपेयर करके भी देखते हैं MUTUAL FUND पे, और, और कंपेयर करने के लिए मैं ग्रो का प्लेटफॉर्म यूज कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे एड अ फंड है, मैं आपको यहाँ पे GROWTH FUND को करता हूँ, ठीक है। GROWTH FUND को कंपेयर किया मैंने। सेकंड जो है वो बैलेंस्ड फंड को मैं देखता हूँ, ठीक है, H D F C balanced fund है। एक इनकम फंड को भी ले लेते हैं, इससे आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरीके के रिटर्न बनते हैं। अब देखो निप्पॉन इंडिया GROWTH FUND मैंने लिया था, ये वन ईयर में ट्वेंटी फाइव परसेंट का रिटर्न बना के दिया है।
और एच डी एफ सी का जो बैलेंस्ड फंड है वहाँ पे 19.8 परसेंट का, और ये जो बैंक ऑफ इंडिया का इनकम फंड है वो सिर्फ और सिर्फ वन ईयर में सिक्स परसेंट का रिटर्न बना के दिया है। तो आप देख रहे हैं ये डिफरेंस, GROWTH FUND जहाँ पे रिस्क ज़्यादा है लेकिन रिटर्न भी ज़्यादा है, बैलेंस्ड फंड जहाँ पे रिस्क कम है, थोड़ा स्टेबल है, इसलिए नाइनटीन परसेंट का रिटर्न मिला है। और जो इनकम फंड है वो बहुत ही ज़्यादा सिक्योर है, मतलब रिस्क तो इसमें भी है लेकिन बाकी दोनों से सिक्योर है, लेकिन यहाँ पे रिटर्न कम है। ठीक है, यहाँ पे देखिए ये रिस्क बताती है, एस I P amount यहाँ पे पता चल जाएगा आपको मिनिमम। EXPENSE RATIO देखिए ये मैंने आपको बताया जीरो पॉइंट एट परसेंट है, और यहाँ पे देखिए बैलेंस्ड फंड में zero point eight three percent है, और जो इनकम है यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव परसेंट ये कम इसलिए रखता है ना क्योंकि ये लंबे टाइम के लिए ही रखते हैं ये लोग, और जो इनकम फंड में है वहाँ पे वो शॉर्ट टर्म के लिए तो निकलते ही नहीं है, वो लॉन्ग टर्म के लिए ही डालते हैं। तो निप्पॉन इंडिया का फंड जो है ये बहुत ही अच्छा है, जीरो पॉइंट एट परसेंट का, वन परसेंट से कम का EXPENSE RATIO, ये गुड है। ठीक है, एग्जिट लोड आप देखिए जो मैंने आपको बताया ये वन परसेंट है। अगर आप वन, वन, वन मंथ से लेस देन में ब्रेक करते हैं अपना MUTUAL FUND को तो वन परसेंट का एग्जिट लोड लग जाता है। ठीक है, ठीक है, तो ये दो फैक्टर आप जरूर रखिएगा। ठीक है, बीटा को आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं, बीटा आप यहाँ पे ग्रो के ऐप में बीटा नहीं शो कर रही है, आप कहीं पे भी सर्च करोगे तो बीटा दिखा देगा। बीटा आप देखिएगा वन परसेंट से ज़्यादा का कभी भी बीटा मत रखिए, वन परसेंट से कम का बीटा है तो वो सेफ है। और इसके बाद एक और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात होती है, वो होती है होल्डिंग्स की। ठीक है, ये जो म्यूचुअल फंड्स जो हैं इनके जो टॉप टेन जो है ना, टॉप टेन पोर्टफोलियो की जो होल्डिंग्स है उन्हें भी हमें देखना चाहिए कि इनके जो टॉप टेन होल्डिंग कैसे परफॉर्म कर रहे हैं और कौन से स्टॉक्स हैं। तो अगर मैं देखूं ये निप्पॉन इंडिया GROWTH FUND के टॉप होल्डिंग्स के बारे में बात करें तो आप देखिए यहाँ पे जो है चोला मंडलम 4.1 परसेंट है, मतलब आप देखिए यहाँ सारे स्टॉक्स इक्विटी वाले ही हैं यहाँ पे। ठीक है, इक्विटी है टॉप होल्डिंग्स, और यहाँ पे आप ये देख भी सकते हैं, ये बता रहे हैं 98.2 परसेंट जो है GROWTH FUND में इक्विटी है, और बाकी के जो पॉइंट परसेंट है वो आपके कहीं पे भी बॉन्ड्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए ये जो बैलेंस्ड फंड है यहाँ पर आप देखिए इक्विटी के सिर्फ 60 परसेंट इक्विटी में इन्वेस्ट किए हैं, बाकी के जो 40 परसेंट होंगे वो ये डेप्ट में इन्वेस्ट किए होंगे। ठीक है, आप यहाँ पे भी देखोगे टॉप जो होल्डिंग्स है H D F C bank है, कोल इंडिया है, आई सी आई सी आई बैंक में है, तो जितने भी हैं बहुत ही अच्छे अच्छे स्टॉक्स में इन्होंने इन्वेस्ट करके रखा टॉप टेन होल्डिंग, और ये अच्छा रिटर्न भी देते हैं लॉन्ग टर्म में। तो आज के वीडियो में हमने आपको बताया कि MUTUAL FUND क्या होता है, कैसे काम करते हैं, ठीक है, क्या इंपॉर्टेंट फैक्टर्स आपको देखना चाहिए। तो अगर आपको MUTUAL FUND के बारे में कुछ भी नहीं पता तो मैंने जो फैक्टर्स बताए थे ये वाले फैक्टर्स, इन फैक्टर्स का आप कहीं पे भी सर्च करके ये देखो कि उनका बीटा क्या है, EXPENSE RATIO क्या है और एग्जिट लोड क्या है। EXPENSE RATIO कभी भी वन परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, एग्जिट लोड जो है वो भी आपका वन परसेंट से कम होना चाहिए, और कोशिश कीजिएगा थ्री सिक्सटी फाइव डेज वाला हो तो वो ज़्यादा अच्छा है।
और बीटा जो है वो वन परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ये भी वन परसेंट से कम ही होना चाहिए तो अच्छा रिटर्न बनता है, क्योंकि रिस्क बहुत ज़्यादा होता है हाई बीटा में। तो ये एक बेसिक इंट्रोडक्शन वीडियो था और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक और सब्सक्राइब करके मोटिवेट ज़रूर करें।